पश्चिमी चंपारण जिले में Bettiah के पर्यटकीय स्थल Amawaman Jhil बुधवार से पर्यटकों की सुविधा को देखते हुए चालू कर दिया गया। विभिन्न तरह की बोटिंग सेवा की शुरुआत कर दी गई। इस नौका विहार का उद्घाटन bihar भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल एवं पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने किया। इस मौके पर पूर्व विधायक प्रकाश राय और डीएम कुंदन कुमार भी मौजूद दिखे। नौका विहार की शुरुआत हो जाने की वजह से अब पर्यटक सिर्फ वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व ही घूमने नौका विहार की शुरुआत हो जाने की वजह से अब पर्यटक सिर्फ वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व ही घूमने नहीं आएंगे, बल्कि अब यहां आकर बोटिंग का भी आनंद ले सकते हैं। जो पर्यटक जेट स्पाइस एवं जेट अटैक जैसी सुविधाओं का आनंद लेने के लिए समुंदर किनारे Goa जैसे शहरों में जाते हैं, अब वह उसका मजा Amawaman Jhil में ही ले सकते हैं। पश्चिमी चंपारण के अमवामन वाटर एडवेंचर स्पॉट पर्यटकों की हर सुविधा मुहैया कराएगी। यहाँ महिलाओं के लिए चेंजिंग रूम की भी सुविधा की गई है। इस उद्घाटन के मौके पर पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने बताया कि बुधवार से Amawaman Jhil को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया। वहीं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने बताया कि जल्द ही पर्यटकों को रुकने के लिए पर्यटन भवन का भी निर्माण किया जाएगा। इस मौके पर bihar भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल और पर्यटक मंत्री नारायण प्रसाद सहित कई लोगों ने टिकट खरीदकर सबसे पहले जेट स्पाइस का लुत्फ उठाया। उद्घाटन कार्यक्रम के दौरान मौजूद जिला पदाधिकारी कुंदन कुमार ने बताया कि यह झील आने वाले दिनों में bihar के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण टूरिज्म प्लेस होगा। उन्होंने बताया कि झील की सबसे बड़ी विशेषता यहाँ का वाटर लेवल पूरे वर्ष मेंटेन रहता है। यह पर्यटन स्थल जिले के मझौलिया प्रखंड क्षेत्र के एनएच सात सौ सत्ताईस पर स्थित है, जो पश्चिमी चंपारण की सीमा पर है और इसे अब पश्चिमी चंपारण का प्रवेश द्वार भी कहा जाने लगा। दरअसल जैसे ही लोग जिले की सीमा में प्रवेश करेंगे, वैसे ही अमवामन पर्यटक स्वागत करेगा। Amawaman Jhil का उपयोग पहले सिर्फ ग्रामीण क्षेत्र के लोग मछली मारने के लिए करते थे, लेकिन अब bihar के पश्चिमी चंपारण में भी Goa का आनंद मिलेगा। देश विदेश के पर्यटक यहां पहुंचेंगे। तो bihar वासियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि Amawaman Jhil को खोल दिया गया है। bihar वासियों को अब गर्मी के सीजन में घूमने के लिए एक अच्छा सा जगह मिल जाएगा। लोग समर वेकेशन बिताने अब Bettiah में जा सकते हैं और Bettiah में जाकर वो Goa जैसा मजा ले सकते हैं। आपको बता दें कि कल इसकी शुरुआत कर दी गई। पर्यटन मंत्री भी इस मौके पर मौजूद थे। यहाँ बोटिंग का आनंद ले सकते हैं। जो पर्यटक स्पाइस जेट और जेट अटैक जैसी सुविधाएं अभी तक नहीं लिए हैं, उसका मजा नहीं लिए हैं, वो Bettiah में जाकर इसका मजा ले सकते हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से संजय जायसवाल बोट पर बैठे हुए हैं और इसका आनंद लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। Bureau report, good morning Bihar.